नमस्कार दोस्तों, अगर आप क्लास 11th and class 12th के teacher बनना चाहते हैं, यानी अगर आप Intermediate के teacher बनना चाहते हैं, तो क्या क्वालिफिकेशन एटलीस्ट आपके पास होनी चाहिए वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले अगर आप Intermediate के teacher बनना चाहते हैं तो आपको कहीं से ग्रेजुएशन कंप्लीट करना है। ग्रेजुएशन आप उसी सब्जेक्ट से करिएगा जिस सब्जेक्ट में आपका अच्छा पकड़ हो, आप उसी को आगे फ्यूचर में पढ़ाना चाहते हैं। तो जैसे ही आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं फिर आपको पीजी कर लेना चाहिए। पीजी भी आप उसी सब्जेक्ट से करिएगा जिस सब्जेक्ट को आप आगे पढ़ाना चाहते हैं। तो जैसे ही आपने पीजी कंप्लीट कर लिया है, फाइनली आप एलिजिबल हो जाएंगे उत्तर प्रदेश में Intermediate के teacher बनने के लिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में Intermediate के teacher के लिए UP PGT का एग्जाम लिया जाता है। जो UP PGT का एग्जाम लिया जाता है उसमें बीएड जरूरी नहीं है। अगर आपके पास बीएड है तो आपको पाँच नंबर बोनस दिया जाता है, अगर बीएड नहीं है तो वो पाँच नंबर जो बोनस होता है वो आपको नहीं मिलेगा। तो अगर आपने बीएड किया हुआ है तो आपको पाँच नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएगा, लेकिन अगर आपने बीएड नहीं किया हुआ है तो वो पाँच नंबर आपको नहीं मिलेगा। बाकी आप एलिजिबल हैं बिना बीएड के भी Intermediate के teacher बनने के लिए। तो यह मैं आपको यूपी के लिए बता रहा हूँ। अदर स्टेट में अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। इसके अलावा अगर आप केबीएस में जाना चाहते हैं, डी ट्रिपल एस बी जो होता है उसमें जाना चाहते हैं, तो उसके लिए कहीं कहीं आपको बीएड मांगा गया है, ठीक है, यानी बीएड भी आपके पास होना चाहिए, तभी आप Intermediate के teacher बन सकते हैं। अब अगर आप क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं तो UP PGT का फॉर्म निकलता है, प्रत्येक वर्ष तो नहीं निकलता है, दो वर्ष तीन वर्ष में एक बार फॉर्म निकलता है। उस फॉर्म में आपको अप्लाई करना है। जिस सब्जेक्ट से आपने पीजी किया हुआ है उसी सब्जेक्ट से आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद फाइनली आपका एग्जाम होता है, एग्जाम का रिजल्ट आएगा। अगर आपका मेरिट चार्ट में नाम आता है तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है। इंटरव्यू में आपका अगर इंटरव्यू अच्छा होता है तो फाइनली आपका सिलेक्शन होता है और आप Intermediate के teacher बन सकते हैं।